ये क्वेश्चन काफ़ी आसान है, लेकिन एक्चुअली क्या है ना कि हम इतना देख के डर जाते हैं कि हमें लगता है कि नहीं हो पाएगा, लेकिन आसानी से अब हो जाएगा। पढ़ने की अच्छे से कोशिश करना, क्या कह रहा है और किस तरीके से, ठीक है। एक्सप्रेशन ऑफ जीन ए, ये बोला कि expression of gene A is regulated by M G two plus. Expression of gene A is regulated by M G two plus. The expression of gene A is untreated and cell treated with Mg2 plus. मतलब दो कंडीशंस है, एक अनट्रीटेड को यूएन लिखा गया है और जो ट्रीटेड है वो आपका टी लिखा गया है। Mg2 plus से रेगुलेशन हो रहा है, Mg2 plus से अनट्रीटेड है तो यूएन और Mg2 plus, Mg2 plus से ट्रीटेड है तो टी। उसको एनालाइज किया गया है नॉर्दर्न हाइब्रिडाइजेशन से, मतलब आरएनए की बात की जा रही है, और उसके बाद फिर वेस्टर्न से हाइब्रिडाइजेशन, मतलब आरएनए और प्रोटीन यानी कि ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन को चेक किया जा रहा है। और similar exercise was done for the mutant, एक सेम एक्सरसाइज मतलब Mg2 plus के साथ अनट्रीटेड और ट्रीटेड किया गया, was done for a mutant, एक म्यूटेंट के लिए, which was isolated by, by a six, यहाँ पे कुछ टाइपिंग एरर है, by a six by deletion in five prime UTR of the transcript of gene A. ठीक है, एक तरीके से हम इस अभी तक एज्यूम करके चलते हैं कि यहाँ पे एक डिलीशन हो गया है उसके फाइव प्राइम यूटीआर में, वो म्यूटेंट लिया गया है जीन ए का, ठीक है ना। अभी तक इस स्टेटमेंट का मतलब यही है कि एक ऐसा म्यूटेंट जिसमें जो है फाइव प्राइम यूटीआर में एक डिलीशन हुआ है और इसको यूज किया गया है आपके स्पेसिफिकली, अ, सेम एक्सरसाइज के लिए। एक म्यूटेंट है और एक वाइल्ड टाइप है। इतनी सी बात अभी समझ में आई। पूरा एक्सपेरिमेंट क्या किया गया कि एक आपके पास वाइल्ड टाइप है और एक आपके पास म्यूटेंट है, है ना। इसको भी Mg2 plus के साथ अनट्रीटेड और इसको भी जो है Mg2 plus के साथ ट्रीटेड किया गया वाइल्ड टाइप को, और म्यूटेंट को भी अनट्रीटेड और ट्रीटेड रखा गया। इन दोनों के बाद इन दोनों को जो है नॉर्दर्न हाइब्रिडाइजेशन और वेस्टर्न हाइब्रिडाइजेशन के साथ ट्रीट किया गया है। बेसिक पंगा यही है, ठीक है। अन यूएन का मतलब अनट्रीटेड, डब्ल्यू टी का मतलब वाइल्ड टाइप, टी का मतलब ट्रीटेड, Mg2 plus से है, एम यू टी का मतलब म्यूटेंट है, और यहाँ पे जीन ए में जो है एन मतलब नॉर्दर्न हाइब्रिडाइजेशन, डब्ल्यू का मतलब वेस्टर्न, वही जो चीज मैंने यहाँ पे रखी हुई है। अब पूछा क्या जा रहा है कि if the regulation of gene A expression is controlled only at the level of translation, जो सिर्फ ट्रांसलेशन के लेवल पे हो रहा है, गेम यहाँ पे शुरू हो रहा है। अभी तक तो सिर्फ ऐसे भाषण लिखा हुआ था, एक्सप्लेन किया गया था, गेम यहाँ पे शुरू हो रहा है कि कंट्रोल जो एक्सप्रेशन का है वो कहाँ पे हो रहा है, सिर्फ ट्रांसलेशन के लेवल पे हो रहा है। तो which one of the following profile are possible for the correct representation of experimental results, तो क्या होगा वो पॉसिबल कंडीशंस में। सी, अब यहाँ पे जो है समझने की कोशिश करिएगा कि अगर ट्रांसलेशन के लेवल पे रेगुलेशन हो रहा है तो आरएनए तो बनेगा, सीधी सी बात है, आरएनए तो बनने वाला है 110% श्योर, आपके वाइल्ड टाइप में भी बनेगा और म्यूटेंट में भी बनेगा, आरएनए बनेगा, ठीक है। अब इसमें जो है प्रोटीन बनेगा कि नहीं बनेगा वो सवाल आता है। तो इन केस में जरा देखिए, ए डायग्राम है, बी डायग्राम है, सी है और डी है। इसमें वाइल्ड टाइप है और म्यूटेंट है, वाइल्ड टाइप है और म्यूटेंट है, वाइल्ड टाइप है और म्यूटेंट है। देखिए वाइल्ड टाइप में नॉर्दर्न में बैंड मिलना मतलब आरएनए बन रहा है, म्यूटेंट में नॉर्दर्न में बैंड मिलना मतलब आरएनए बन रहा है, अनट्रीट किया है तब, ठीक है। अब इस केस में यहाँ पे दोनों ही नहीं बन रहे हैं, यहाँ पे दोनों बन रहे हैं। इसी चीज को जरा रिलेट करना एम जी टू प्लस से। रेगुलेशन जो है वो इसका कौन कर रहा था, एम जी टू प्लस कर रहा था। तो जब एम जी टू प्लस से आप कर रहे थे तो आरएनए बनने के साथ साथ प्रोटीन भी बनेगा, चांसेस है या नहीं, आरएनए बनेगा और आरएनए के साथ साथ प्रोटीन भी बनेगा। ये बात समझ में आ रही है कि जब ट्रीट नहीं किए तो सिर्फ आरएनए बना लेकिन प्रोटीन नहीं बन पाया, क्योंकि एम जी टू प्लस ने शायद उसको रेगुलेट कर लिया था, ठीक है। लेकिन आरएनए बनेगा क्योंकि रेगुलेशन जो है कहाँ पे हो रहा था, ट्रांसलेशन पे, इसीलिए ट्रीटेड और अनट्रीटेड दोनों में आरएनए बनेगा, एक में प्रोटीन बन रहा है और एक में नहीं बन रहा है क्योंकि एम जी टू प्लस ने रेगुलेशन कर दिया था। इतनी बात आपको वाइल्ड टाइप में समझ में आ रही है क्या, कि वाइल्ड टाइप का डायग्राम ये वाला होगा, अनट्रीटेड में आरएनए बनेगा सिर्फ और ट्रीटेड में आरएनए के साथ साथ प्रोटीन भी बन रहा है। ये डायग्राम यहां पे भी पॉसिबल है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। ये जरा सा देखिए, सी कैटेगरीज में वाइल्ड टाइप में आरएनए बन ही नहीं रहा है अनट्रीटेड में, कैसे हो सकता है? आरएनए लेवल पे तो रेगुलेशन ही नहीं हो रहा है। जब आरएनए लेवल पे रेगुलेशन ही नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आरएनए बनना चाहिए जो कि नहीं बन रहा है, मतलब ये पॉसिबल नहीं है, ठीक। और यहाँ पे ये चीज पॉसिबल हो सकती है कि देखिए अनट्रीटेड लेवल पे आरएनए बन रहा है और प्रोटीन बन रहा है, लेकिन ट्रीटेड लेवल पे आरएनए बन रहा है लेकिन प्रोटीन नहीं बन रहा। ये भी पॉसिबिलिटी हो रहा है कि नहीं हो सकता है कि नेगेटिव रेगुलेशन कर रहा हो। ये दोनों के दोनों जो रेगुलेशन है ए और बी वाले, ये पॉजिटिव रेगुलेशन कर रहे थे, मतलब एम जी टू प्लस से जब ट्रीट कर रहे थे तो वो प्रोटीन बनाने के प्रोसेस को बढ़ा रहा था, इनसे ये मतलब निकल रहा है। लेकिन डी वाले से ये निकल रहा है कि एम जी टू प्लस से जब हम ट्रीट कर रहे हैं तो प्रोटीन सिंथेसिस रुक जा रहा है, नेगेटिव रेगुलेशन है। सी ऑप्शन तो नहीं हो सकता, लेकिन हमको ए बी डी में अभी तक यह है कि हो सकता है। वाइल्ड टाइप से तो इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब हम म्यूटेंट की तरफ चर्चा करते हैं। म्यूटेंट क्या कह रहा है कि म्यूटेंट में उसके 5 प्राइम अनट्रांसलेटेड रीजन्स में डिलीशन हुआ है।
जो डिलीशन हुआ है वो कहाँ पे हुआ है, वो जो है फाइव प्राइम यूटीआर रीजन में, deletion in the five prime UTR region. Untranslated region मतलब ट्रांसलेशन का कोई फर्क पड़ेगा क्या? यूटीआर में अगर एमआरएनए है, ट्रांसलेस, ट्रांसलेटेड रीजन तो इतना ही है, अगर आप यूटीआर में डिलीट कर भी दो तो उससे प्रोटीन पे कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, प्रोटीन पे तो फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये बात तो आपको समझ में आ रही है, ठीक है। तो वही चीज अब यहाँ पे यूज करने वाले हैं, ठीक है। अब जरा समझिए, इन द केस म्यूटेंट में मैं डी ऑप्शन को देख रहा हूं कि म्यूटेंट में अनट्रीटेड में आरएनए तो बना, ठीक है भैया आरएनए बन गया, प्रोटीन नहीं बन रहा है। क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि यहां पे वैसे भी डिलीशन जो है वो कहां पे हुआ है, वो आपके अनट्रांसलेटेड रीजन में हुआ है। तो प्रोटीन जैसे ऊपर बन रहा था यहां भी बनना चाहिए था। Are you getting my point और नॉट? इसी वजह से इस तरीके से यहां पे भी बनना चाहिए था, लेकिन बना क्या? नहीं बना, ठीक है ना, वो जो है वो यहां पे नहीं बन रहा, ठीक है। समझ में आ रही है बात? कुछ कुछ नहीं आ रही है, आ रही है। तो इसमें जो है जरा समझिएगा, ठीक है, नेगेटिव रेगुलेशन की बात की जा रही है। तो नेगेटिव रेगुलेशन में जो है अगर डिलीशन हो रहा है, पॉजिटिव रेगुलेशन नेगेटिव रेगुलेशन में डिलीशन हो जाएगा तो उल्टा केस चलेगा ना, राइट, ठीक है। जरा इस केस में समझने की कोशिश करिएगा कि अब ये म्यूटेंट जो वाला केस है, जब यहाँ पे नेगेटिव रेगुलेशन की केस बन रहा था ट्रीटेड और अनट्रीटेड में, तो हो सकता है कि जब जो यूटीआर रीजन से जहां पे M G two plus regulate कर रहा है या नहीं कर रहा है, उस केस में इस डिलीशन का जो है एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़े। जैसे यहाँ पे एक नेगेटिव रेगुलेशन हो रहा है तो उस डिलीशन का जो है एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ने, पड़े, जहां पे कि नेगेटिव रेगुलेशन जो है और बढ़ जा रहा है, ये पॉसिबिलिटी बन सकती है। ट्रांसलेशन के लेवल पे हो सकता है कि रेगुलेशन पॉसिबल है, एक जनरल तौर पे अभी लेके चल रहे हैं, और इस ऑप्शन को अभी थोड़ी देर के लिए रहने भी दे सकते हैं। बी ऑप्शन को इसी तरीके से ट्रीट करिए, ए और बी में। अब जैस-, जैसे कि मैंने ए को आपके साथ बताया था, तो ए के केस में आप देख रहे थे कि आरएनए बन रहा था, प्रोटीन नहीं बन रहा था। क्यों नहीं बन रहा था वाइल्ड टाइप में? क्योंकि वेस्टर्न ब्लॉट में प्रोटीन इसलिए नहीं बन रहा था क्योंकि आपने एम जी टू प्लस से ट्रीट नहीं किया था एक जनरल केस में। ट्रीटेड में जैसे ही आपने एम जी टू प्लस में किया, आरएनए के साथ प्रोटीन बना, ये ठीक था, वही चीज बी ऑप्शन में भी था।
लेकिन जैसे ही म्यूटेशन हुआ या डिलीशन हुआ यहाँ पे, उस डिलीशन के कंडीशन में जो है म्यूटेंट के केस में ना आरएनए बन रहा है और ना ही प्रोटीन बन रहा है। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? क्योंकि रेगुलेशन अगेन वही चीज है कि आपके पास लेवल ऑफ ट्रांसलेशन पे हो रहा है और यूटीआर रीजन्स यानी यू, जो आपका जीन बन रहा है, ट्रांसक्रिप्ट बन रहा है, उसके यूटीआर में डिलीशन हो रहा है। तो उस केस में आरएनए तो कम से कम यहाँ पे बनना चाहिए, आरएनए तो बनना चाहिए ना, प्रोटीन नहीं भी बन रहा है। मैं मान सकता हूं कि नेगेटिव रेगुलेशन हो सकता है, पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरीके के रेगुलेशन हो सकते हैं। तो अगर नेगेटिव रेगुलेशन हो भी रहा था तो आरएनए बनना चाहिए था, प्रोटीन नहीं बनना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे जो है आरएनए भी नहीं बन रहा है, इसका मतलब है कि ये गड़बड़ है क्योंकि मेन ट्रांसक्रिप्ट तो बन ही रहा था। तो ये स्टेटमेंट नहीं हो पाएगा। बी, सी वैसे भी नहीं था, बी भी नहीं होगा, तो सी और बी को एलिमिनेट कर सकते हैं। अब ए और डी में, ए और डी में कैसे आगे बढ़ रहे हैं उसको समझिएगा कि जैसे ही यहाँ पे म्यूटेंट हुआ, अब म्यूटेशन में हो सकता है कि अगर ये पॉजिटिव रेगुलेशन हो तो उस केस में जैसे ही डिलीशन हो रहा हो वहां पे क्या हो सकता है कि नॉर्दर्न ब्लॉट आरएनए भी बन रहा है और प्रोटीन भी बन रहा है, जरूरत ही नहीं पड़ी इसको एम जी टू प्लस की। हो सकता है कि वो जो रीजन डिलीट हुआ हो वही रिक्वायर्ड कर रहा हो एम जी टू प्लस के लिए, और इस तरीके से डिलीशन हुआ हो कि विदाउट एम जी टू प्लस भी प्रोटीन बना रहा हो और ट्रीटेड में तो प्रोटीन वैसे भी बन रहा था। हो सकता है कि इस डिलीशन की वजह से पॉसिबिलिटी हो सकती है इस डिलीशन की वजह से कि एम जी टू प्लस की जो रिक्वायरमेंट है, जो रेगुलेशन है, वो खत्म हो जाए। हो सकता है ये चीज, तो वो चीज बन रही है यहाँ पे पॉजिटिव रेगुलेशन, मतलब इन्हांस कर दे एक तरीके से वो चीज है। और ये भी हो सकता है कि इस डिलीशन की वजह से एम जी टू प्लस दे या ना दे, प्रोटीन नहीं बनने वाला है। तो ये जो डिलीशन हुआ है ये दो तरीके का हो सकता है, एक ऐसा डिलीशन हो जो कि इन्हांस कर दे कि प्रोटीन अब बनने ही वाला है, और उसके अलावा जो है हो सकता है कि डिलीशन जो है वो ये कर दे कि प्रोटीन नहीं बनेगा चाहे एम जी टू प्लस दो या ना दो। तो जो दूसरा केस है म्यूटेंट वाला केस, वो डिलीशन का केस है। पहला वाला जो वाइल्ड टाइप केस है उससे एम जी टू से आप रिलेट कर ले रहे हो कि पॉजिटिव नेगेटिव रेगुलेशन चल रहा है, और इसी केस में जो है यहाँ पे ये चीज चल रही है कि जब आप एम जी टू प्लस दे रहे थे, ट्रीट कर रहे थे, तो प्रोटीन नहीं बन रहा था, और हो सकता है कि यहाँ पे डिलीशन ऐसा हुआ कोई एम जी टू प्लस देने या ना देने का कोई लॉ जो है रोल प्ले ही नहीं कर रहा। तो ये एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस में से एक था जिसको देखने के बाद बुद्धि सभी की हिल गई थी और कई सारे लोग जो है इसको पकड़ भी नहीं पाए थे कि कहाँ तक जाएगा ये।
तो दोनों पर्सपेक्टिव लेके देखना था, सिर्फ पॉजिटिव रेगुलेशन ही नहीं लेके देखना था, नेगेटिव रेगुलेशन देके ही समझना था। और जब दोनों लेके समझेंगे तो इसमें ए और डी दोनों ही समझ में आ रहे होंगे कि ए भी हो सकता है और बी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है, ठीक है। इस तरीके से आपको प्रोसीड करना है इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम में। और ये कह सकते हैं ना कि कुछ सेशंस के, जैसे कि 2020, 21, 22 में अलग-अलग सेशंस के अच्छे क्वेश्चंस में से एक था, one of the greatest questions में से एक, क्योंकि बनना बहुत डिफिकल्ट था अगर आप जनरली फर्स्ट टाइम इसको देखोगे तो, ठीक है, क्योंकि इसमें वाइल्ड तीन लेवल पे एक्सपेरिमेंट को रो-, मिलाया है ना, एक एम जी टू प्लस का रेगुलेशन, उसके बाद वाइल्ड टाइप म्यूटेंट का केस है और नॉर्दर्न और वेस्टर्न का केस है। तीन टेक्निक को एक साथ मर्ज करके आपको हाइब्रिड किया। देखोगे तो एक आपका ट्रीटेड अनट्रीटेड, वेस्टर्न म्यूटेंट और नॉर्दर्न वेस्टर्न। तो इस चीज को स-, ये वही कर पाएगा जिसके पास बेसिक्स हो कि हाँ किस तरीके से कोई चीज परफॉर्म हो रही है। दो ऑप्शंस तो आसानी से एलिमिनेट कर सकते थे, इन्हीं दोनों ऑप्शन में आपको कंफ्यूज होना था। लेकिन जब आप कंफ्यूज हो रहे थे तो आपको ये देखना था कि एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव रेगुलेशन है तो चले जाएँगे, नहीं तो फिर या तो ए ऑप्ट करते या तो डी ऑप्ट करते, लेकिन होगा दोनों, क्योंकि एक पॉजिटिव रेगुलेशन है और एक नेगेटिव रेगुलेशन है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ओके।